यह वीडियो hindi vyakaran से है और इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि अनुसार किसे कहते हैं, अनुनासिक किसे कहते हैं और विसर्ग किसे कहते हैं, इसका उपयोग कहाँ पर होता है और इसका उच्चारण स्थान क्या है। कहने का मतलब कि हमारे शरीर के किस अंग से इसका उच्चारण होता है। तो सबसे पहले हम अनुसार को समझते हैं कि अनुसार किसे कहते हैं। तो देखिए, किसी भी शब्द के ऊपर जो बिंदु लगा हुआ रहता है ना, उसे ही अनुस्वार कहते हैं। इसका चिन्ह क्या है? तो यह बिंदु है। देखिए, इसे वर्ण के ऊपर लगाया जाता है। अनुसार का उपयोग हम लोग कहाँ पर करेंगे? तो इसका उपयोग हम वर्ण के ऊपर करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए पलंग है, तो इसके ऊपर प के ऊपर लगा है ना यह, तो यह क्या है? अनुसार है। उसके बाद है दंग है, कंघी है आदि, यह सब क्या है? यह सब अनुसार है। अब हम यह समझ लेते हैं कि इसका उच्चारण कहाँ से होता है। तो देखिए, इसका उच्चारण नाक से होता है। तो अनुसार का उच्चारण कहाँ से होता है? तो इसका उच्चारण नाक से होता है। उसके बाद अगला शब्द है अनुनासिक। यह क्या है? तो देखिए, जो चंद्र बिंदु होता है ना, वही है अनुनासिक और इसका यह संकेत है। ठीक, देखिए, इसे भी वर्ण के ऊपर लगाया जाता है। अनुनासिक को भी वर्ण के ऊपर लगाया जाता है। जैसे कि शब्द है गांव, मांद, इसके ऊपर अनुनासिक का चिन्ह लगा हुआ है और इसका उच्चारण क्या है? तो इसका उच्चारण स्थान है नाक और मुंह। यह जो है ना, नाक और मुंह की सहायता से उच्चारण होता है। उसके बाद अगला है विसर्ग। तो विसर्ग चिन्ह का यह संकेत जो है ना, यह वाला है, ठीक, और इसका उच्चारण ह की तरह होता है और इसे वर्ण के आगे लिखा जाता है। यह विसर्ग जो है, इसका उच्चारण कैसा होता है? तो ह की तरह होता है और इसे वर्ण के आगे लिखा जाता है। जैसे कि प्रातः, तो देखिए यहाँ पर प्रातः लिखा है और विसर्ग है ना, तो इसे हम ह पढ़ेंगे, तो प्रातः पढ़ेंगे। यहाँ पर दुख, दुह ख, इस तरह से दुख, ठीक। तो यह हो गया विसर्ग, यह हो गया अनुसार, यह हो गया अनुनासिक। तो मैं यह आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे से अनुसार, अनुनासिक और विसर्ग को समझ गए होंगे। यदि समझ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो के बारे में कमेंट लिखकर जरूर बताइएगा कि यह समझ में आया कि नहीं।